अस्सलाम उलिक्म दोस्तों दोस्तों इस दुनिया में आर्टिस्टों की कोई कमी नहीं है आप हर रोज अपने आसपास ऐसे बहुत से आर्टिस्ट देखते होंगे जो कि अपने फन में महारत रखते हों लेकिन आज हम आपको दुनिया में मुझूद ऐसे अनोखे आर्टिस् पर देख रहे हैं इसने अपने कमरे में ही गरजते हुए बादल और चमकती हुई बिजली का खोफनाक मंजर बना डाला इसको बनाने के लिए इसने सिर्फ वाइट लाइट और कॉटन का ही इस्तमाल किया और आप खुद देख सकती हैं कि यहां इसने कैसा खतरनाक सीन बना द दोस्तो इस बन्दे की इस महारत पर वीडियो को एक लाइक तो बनता है दोस्तो आपने पैंट की छोटी से जिप तो देखी ही होगी लेकिन क्या आपने कभी इतनी बड़ी जिप देखी है और वो बी जमीन पर इस आर्टस की इस आर्ड़ देतो सभी को हिरान कर दिया और इससे लोगों को असानी से दोखा दिया जा सकता है कि इस जिप को खोलने के बाद आप जमीन के नीचे देख सकती है इसके इलावा आप इस आड़ को भी देख लें जिसमें जमीन से एक हाथ बाहर की तरफ निकला हुआ है ये आदमी जमीन पर रंगों के साथ क्या कर रहा है इसका अंदाज़ा तो आपको कुछी सेकंड में हो जाएगा लेकिन ये क्या आप देखें यहां पर कैसी खौफ नाख खाई बन चुकी है ऐसे लग रहा है जैसे यहां से जमीनी पट गई हो मगर ये सिर्फ आँखों का ही दोका है और हर आने जाने वाला एक बार तो जरूर इस खाई से दोका खाएगा दोस्तो आपका क्या ख्याल है इसके बारे में हमें कॉमन करके लाज़में बताईएगा बेबी ओना बॉर्डर दोस्तो ये तस्वीर जो आप देख रही है ये आपको अमेरिका और मेक्सिको के बार्डर पर देखने को मिल जाएगी जैयर नामी एक फ्रेंच आर्टिस्ट ने लोगों को अट्रेक्ट करने के लिए इसे बनाया और इसका मकसल लोगों को ये दिखाना था कि कैसे एक दिवार या बोर्डर लोगों को तक्सीम कर देती है 18 मिटर उंची इस तस्वीर में इस बच्चे को ऐसे दिखाया गया है कि जैसे कोई मेक्सिको से अमेरिका में जांक रहा हो और जब ये पेंटे मकमल हुई थी तो जैयार ने बोर्डर के दोनों तरफ एक शांदर पार्टी भी दी थी दोस्तो कि आपने कभी परिंदों का शहर देखा है अगर नहीं देखा तो ये अपनी सक्रीन पर देख लें जिसमें बहुत से परिंदे अकट्थे होकर रह सकती है इसके इलावा इस मेगा वर्ड हाउस को भी देख लें जो कि किसी सकाइस्केपर से कम नहीं है ये गर असल जैसा ही लगता है क्योंकि आर्टिस परिंदों के लिए अरामदा जगा बनाना चाहता था और बहुती मेहनत के बाद आखिरकार इसने ये गर बना ही दिया दोस्तो ये छोटी छोटी एग्जिबिशन आपको दुनिया बर के शहरों में देखने को मिल जाएगी जिसे देखर ऐसे ही लगता है कि जैसे ये कोई चूहों का शहरो ये गर एक आर्टिस ग्रूप ने बनाई हैं जो के काफी अट्रैक्टिव हैं और इन में मजूद बहुती खूपसूरत पेंटिंग की गई है इसे देखर ऐसे ही लगता है कि जैसे ये चूहों का शहरो मगर हकीकत में यहां कोई भी चूहा नहीं रहता दोस्तो अगर किसी को दोखा देने की बात करी तो 3D एफेक्ट इसमें पहले नमबर पर आएगा ये आर्टिस भी 3D एफेक्ट बनाने में मसरूफ है पहले इसने जिपसम को छोटे छोटे साइज की इंटो में काटा और फिर इसको जोड़ कर एक एल्यूजन बना डाली ये एल्यूजन तो वाक्य में काबल तरीफ है तो दोस्तो ये थे आर्टिस्टों की कुछ कमाल के कारणा में आपको इन सबी में से कौन सा सबसे ज़्यदा हिरान कुन लगा हमें नीचे कॉमन करके लाजबन बताईएगा और अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेर करें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलिएगा